हेलो नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। और रेलवे भर्ती की बात अगर कर रहे हैं तो इंक्रीज रेलवे एलपी वैकेंसीज को लेकर के आप लोग बहुत ज़्यादा एक्टिव रहे ट्विटर पे भी, और बहुत सारे लोग फिजिकल प्रोटेस्ट की बात करें तो फिजिकल प्रोटेस्ट के पक्ष में मैं बिल्कुल भी नहीं हूं कि आप फिजिकल प्रोटेस्ट करें, क्योंकि वहां पे कहीं ना कहीं हंगामा होगा, अशांति होगी और बहुत सारे चीजें और होंगी जो आपके फेवर में नहीं रहेंगी, ना ही सरकार के फेवर में रहेंगे। खैर फिलहाल अपार्ट फ्रॉम that हम मेन बात करना चाह रहे हैं यहाँ पे कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड अगर हम बात करें, ये जो मुंबई का है, इसकी तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया, एक नोटिस डाला गया है। क्या है इंपॉर्टेंट नोटिस आपके वैकेंसी के रिगार्डिंग, जरा यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और चलते हैं यहाँ देखते हैं। ये आपका नोटिस आया हुआ है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से, ये मुंबई की तरफ से आया हुआ है और इसमें क्या चीज लिखी गई मैं आपको एक एक चीज पढ़ के सुनाता हूँ। और ये आपके फेवर में है, कुछ आपके मेहनत का परिणाम आपको मिलने वाला है। जरा देखते हैं यहाँ पे, railway recruitment board has publish general notice आपकी ये पब्लिश किया है इस डेट को। इन्होंने कहा असिस्टेंट लोको पायलट के रिगार्डिंग, जिसमें कि छप्पन सौ छियानवे vacancies all over the Indian railways यहाँ पे निकाली गई थी। Regarding there are some misconceptions among the aspirants and coaching institute जो आपके यहाँ पे इन्वॉल्व हैं। कहा जा रहा है कि एस्पिरेंट्स और कोचिंग इंस्टीट्यूट के अमंग में कुछ मिसकंसेप्शंस हैं। अब उसके रिगार्डिंग उन्होंने कहा स्टेटस ऑफ वैकेंसी को लेकर के, जो कि कनेक्शन द कोचिंग इंस्टीट्यूट जो हु आर जो कनेक्टेड है आपके किससे, आरआरबी जो मुंबई का जोन है उससे जो कनेक्टेड है, उसके जो जुरिडिक्शन में आते हैं, उनके रिगार्डिंग इन्होंने बोला है कि उनसे रिक्वेस्ट है कि अटेंड करें, ऑनलाइन मीटिंग एक अटेंड करें, जिसका जो चेयरपर्सन साहब यहाँ पे मीटिंग अटेंड करेंगे। और यहाँ पे recruitment board of Mumbai on 29 एक उनतीस जनवरी को यहाँ पे तीन बजे मीटिंग रखने की बात करी है। All coaching institute desiring to have talk with chairman, जो इच्छा रखते हैं, बात करना चाह रहे हैं कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले चेयरमैन साहब से, वो अपना मैसेज जो है डाल देंगे। और यहाँ पे बोला गया है साफ साफ कि ऐसा है व्हाट्सअप मैसेज डालेंगे, कौन से मोबाइल नंबर पे, इस नंबर पे, इस नंबर पे आप लोग मैसेज मत करिएगा, क्योंकि इस पे कोचिंग इंस्टीट्यूट या जो रिप्रेजेंट करने वाले लोग हैं, जो बात आपकी रख सके वहां पे, उन लोगों को ही मैसेज डालने दीजिए। Showing their willingness, a link will be shown the website only this, यानी कि इसके रिगार्डिंग जो लिंक है वो उनतीस एक दो हज़ार चौबीस को एक बजे यहीं पे ही इसी आपका जो प्लेटफॉर्म है, यानी कि अगर बात करें तो इसी की वेबसाइट पे यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा उसका लिंक जिस पे मीटिंग करी जाएगी। तो उस मीटिंग में सभी लोगों को अपना मुद्दा रखना है कि कैसे, कि क्या जरूरत है। यहाँ पे रेलवे में छह साल बाद वैकेंसीज आई हैं और छह हजार भी वैकेंसीज नहीं आई हैं, इससे कितना निराश है यहाँ पे छात्रगण और कितना दुखद बात है, कितना यहाँ पे लोगों के साथ में कहीं ना कहीं अन्याय हो रहा है कि जो लोग तैयारी कर रहे हैं और उनकी तैयारी सही तरीके से नहीं हो पा रही है क्योंकि उनका मन ही नहीं लग रहा है, वैकेंसी इतनी कम है। उन्होंने सोचा था कि अब तो इस बार घर का चिराग रोशन हो जाएगा और कहीं ना कहीं हम भी रोजगार पाएंगे, और इतनी कम वैकेंसीज में अब उनका कॉन्फिडेंस एकदम से डाउन हो रहा है यार कि इतनी कम वैकेंसीज है, कहां से क्या होगा। इतने दिनों से हम बात का तैयारी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग रे ये प्राइवेट नौकरियां छोड़कर भी तैयारियों में जुट गए, उन सबका क्या होगा। खैर फिलहाल बात करते हैं यहाँ पे कि कौन रिप्रेजेंट करेगा, कैसे रिप्रेजेंट करेगा। तो उसके लिए एक डेटा चाहिए होता है, एक डेटाबेस चाहिए होता है कि कौन सी बात आपको रखनी, क्या मुद्दा है आपके पास। अब सारा कुछ अगर कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले करेंगे या अपनी तरफ से रखेंगे तो उनकी फिर बात को सुना नहीं जाता है, कहीं ना कहीं आपकी ही बात को उनको रिप्रेजेंट करना होता है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो के कमेंट में एकदम से अपनी जो बातें हैं वो एकदम छाप दीजिए ताकि वो स्क्रीनशॉट्स के साथ में दिखाई जा सकें वहां पे कि किस तरीके से क्या क्या चीजें हैं और क्या क्या जरूरतें हैं और क्यों बच्चे इसके लिए ज्यादा परेशान हैं, उनकी समस्याएं क्या हैं। आपकी जो जो समस्याएं आप उनको पूरा कमेंट बॉक्स में लिखें और अच्छे से कमेंट करके और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वो लोग भी इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकें। फिर वो सारे कमेंट जो अच्छे अच्छे होंगे उनका स्क्रीनशॉट निकाल के डिस्प्ले कराया जाएगा कि देखिए ये ये समस्याएं हैं, ये फलाने व्यक्ति की समस्या, ये इनकी समस्या, ये इनकी समस्या। क्योंकि मेन रोल होता है, मेजर रोल होता है डेटा का। जब डेटा आपके पास होता है तो आप अपनी बात को अच्छी तरीके से रख पाते हैं, चीजों को रिप्रेजेंट कर पाते हैं, क्योंकि एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन डेटा। अगर आपके पास डेटा है तो आप चीजों को रख पाएंगे और लोग उस पर मानेंगे भी, समझे भी, बात बात को कहेंगे भी। क्योंकि आप अगर अकेले रिप्रेजेंट करें तो वो तो आपकी रिप्रेजेंटेशन हो गई ना, आप तो कुछ भी कहते रहोगे, इससे कोई मतलब थोड़ी ना है। जब होल एंड सोल सभी का रिप्रेजेंटेशन जाता है, कई लोगों का रिप्रेजेंटेशन जाता है, ज्यादा संख्या में रिप्रेजेंटेशन जाता है, तो उसकी बात सुनी जाती है और वो मुद्दा कहीं ना कहीं पे बहुत अच्छा बन जाता है। बाकी अगर रेलवे की अगर हम बात करें इसकी अपडेशन को लेकर के, तो जो भी अपडेशन होगी आपकी यहाँ पे आती रहेगी। और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बाकी इसके नीचे कमेंट जरूर करिए, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग कमेंट कर सकें, जिनका हम उनकी कमेंट को कंपाइलेशन करके रिप्रेजेंट कर सकें चीजों को। जय हिंद, जय भारत।